हेलो फ्रेंड्स, मैं Dr saroj chahar और आज का मेरा वीडियो है mechanism of fertilization. इस वीडियो के अंदर हम पढ़ेंगे फर्टिलाइजेशन की डेफिनेशन और फर्टिलाइजेशन प्रोसेस में जो पांच स्टेप्स होते हैं जिसमें फर्टिलाइजेशन कंप्लीट होता है, जैसे approach of spermatozoa to ova, यानी स्पर्म का ओवा तक पहुंचना। दूसरा है कैपेसिटेशन एंड कॉन्टैक्ट, यानी कैपेसिटी से शब्द बना है कैपेसिटेशन, क्षमता और संपर्क। और तीसरा है एक्रोसोमल रिएक्शन एंड पेनिट्रेशन, यानी एक्रोसोम का सक्रिय होना और ओवा को विभेदित करना, भेदना। फिर है एक्टिवेशन ऑफ ओवा, यानी ओवा का सक्रिय होना। और लास्ट प्रोसेस होता है एम्फीमिक्सिस, जिसमें होता है fusion of gametic pronuclei, male and female pronuclei. तो ये जो पांचों स्टेप्स है इसका हम डिटेल में स्टडी करेंगे। एग्ज़ाम में इन पांचों स्टेप्स में से कोई भी एक स्टेप अलग से भी आ सकता है। और अंततः हम पढ़ेंगे इसमें सिग्निफिकेंस ऑफ फर्टिलाइजेशन। ठीक है, तो इसे हम स्टार्ट करते हैं फर्टिलाइजेशन की डेफिनेशन से। फर्टिलाइजेशन की डेफिनेशन से हम स्टार्ट करते हैं यहाँ से। सिंपल डेफिनेशन फर्टिलाइजेशन की क्या होती है? Fusion of male and female gamete to form diploid zygote is called fertilization. यानी नर व मादा युग्मक, नर व मादा युग्मक के male and female gamete to form diploid zygote, नर व मादा युग्मक के संयोजन के परिणाम स्वरूप जो द्विगुणित युग्मनज बनता है, इस प्रक्रिया को क्या कहते हैं? फर्टिलाइजेशन। मेल गैमेट और फीमेल गैमेट, गैमेट किस प्रकार के होते हैं? हैप्लॉइड होते हैं, एन। और इन दोनों के फ्यूज़न से क्या बनता है? जाइगोट बनता है, जो होता है डिप्लॉइड। तो इनके फ्यूज़न की जो प्रक्रिया है उसे क्या कहेंगे? फर्टिलाइजेशन। अब हम लेते हैं according to the James Gray. James Gray ने फर्टिलाइजेशन को एक कॉम्प्लेक्स प्रोसेस बताया है, जटिल प्रोसेस बताया है, जिसमें दो स्टेप्स इन्वॉल्व होते हैं। दो स्टेप्स कौन-कौन से हैं? Activation of ova and second step is amphimixis. Activation of ova यानी ओवा का सक्रिय होना, और दूसरा है एम्फीमिक्सिस यानी मेल एंड फीमेल प्रोन्यूक्लियाई का फ्यूजन की जो प्रक्रिया है उसको कहते हैं एम्फीमिक्सिस। ठीक है, तो हम दोनों स्टेप पहले लेते हैं। Activation of ova. Activation of ova के बारे में हम क्या बताएंगे?
अंडाणु में शुक्राणु का प्रवेश कई क्रियाओं को प्रेरित करता है, यानी शुक्राणु जब अंडाणु में प्रवेश करता है तो उसमें कई चेंजेस आते हैं ओवा में। जैसे इसमें शॉर्ट में बताया है, cortical changes, changes in cortical region. जो ओवा का जो भाग है, ये ओवा है मान लो, तो इसके कॉर्टेक्स वाले भाग में जो ग्रेन्यूल्स हैं इसमें परिवर्तन आता है। दूसरा क्या है, मेटाबॉलिक एक्टिविटीज़ ऑफ साइटोप्लाज्म, यानी इसका जो कोशिका द्रव्य है, इस कोशिका द्रव्य में जो उपापचयी क्रिया होती हैं वो ज़्यादा बढ़ जाती हैं। तीसरा है स्टिमुलेशन फॉर क्लीवेज, यानी जैसे ही शुक्राणु अंड को स्पर्श करता है तो उसमें अंडे के अंदर क्लीवेज के लिए उसको स्टिमुलेट करता है, यानी विदलन की प्रक्रिया के लिए स्टिमुलेट करता है। तो कौन-कौन से प्रोसेस हो गए, शॉर्ट में यहाँ बता दिया मैंने। Changes in cortical region, Hindi में हम लेते हैं अंडाणु के वलकुटी क्षेत्र में, अंडाणु के वलकुटी क्षेत्र में महत्वपूर्ण क्रियाओं को उत्तेजित करता है, यानी कॉर्टेक्स वाले रीजन में कॉर्टिकल ग्रेन्यूल्स जो होते हैं उनमें परिवर्तन आएगा। दूसरा क्या है, कोशिका द्रव्य में उपापचयी क्रियाएं बढ़ जाती हैं और अंडे के विदलन के लिए प्रेरित करता है। तो ये तीन चेंजेस आते हैं, मेजर चेंजेस आते हैं जब शुक्राणु अंडाणु में प्रवेश करता है। तो ये हो गया एक्टिवेशन ऑफ ओवा। सेकंड हम लेते हैं एम्फीमिक्सस। एम्फीमिक्सस जैसे मैंने बताया, fusion of pronuclei of male and female gamete, जिसके परिणाम स्वरूप क्या बनता है, डिप्लॉयड न्यूक्लियस का निर्माण होता है। तो इसको शॉर्ट में हम क्या कर, डिप्लॉयड न्यूक्लियस का आ, बनता है। नर व मादा युग्मकों के अगुणित केंद्रकों केंद्रों के संलग्न से के संलग्न को ही क्या कहेंगे, उभय मिश्रण, एम्फीमिक्सस, उभय मिश्रण कहते हैं। और जिसके परिणाम स्वरूप क्या बनता है, टू एन का जाइगोट बनता है। इस इससे पुनः द्विगुणन अवस्था प्राप्त होती है तथा आनुवांशिकी विभिन्नताएं प्राप्त होती हैं। जब वापस से क्या है, मेल गैमेट और फीमेल गैमेट के जो न्यूक्लियस हैं वो कंबाइन होते हैं तो क्रोमोसोम पैटर्नल और मैटरनल क्रोमोसोम्स का कॉम्बिनेशन हुआ, जिसके कारण क्या होगा, आनुवांशिक विभिन्नताएं उत्पन्न होंगी, जेनेटिक वेरिएशन। और जेनेटिक वेरिएशन का होना बेहतर होता है आगे की संतति के लिए। तो बहुत शॉर्ट में इसे यहाँ लिखा है, जेनेटिक वेरिएशन किसके परिणाम स्वरूप होगा, एम्फीमिक्सस के परिणाम स्वरूप। और genetic variation is necessary for proper for better progeny, यानी बेहतर संतति के लिए, बेहतर संतति के लिए जो है जेनेटिक वेरिएशन, आनुवांशिक विभिन्नताएं आवश्यक हैं। <coughs> सॉरी, अब हम लेते हैं steps involved in mechanism of fertilization. Five steps are involved. सबसे पहला स्टेप क्या है? Approach of spermatozoa to ova, यानी स्पर्म ओवा तक कैसे पहुंचेगा। ठीक है, से हम शुरुआत ही कर लेते हैं यहाँ से। Approach of sperm to ova. Fertilization external हो सकता है या इंटरनल हो सकता है। एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन यानी, अ, यानी स्पर्म और ओवा जो है बाहर माध्यम में रिलीज होते हैं और फर्टिलाइजेशन जो है बाहर माध्यम में होता है, फीमेल के ओवी ट्रैक में नहीं होता है। <coughs> तो एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन में स्पर्म को ओवा तक पहुँचने के लिए ज़रूरी है कि जो है ये गैमेट्स की संख्या अधिक हो और नज़दीकी क्षेत्र में ही इनका विसर्जन हो। तो मुलाकात सुनिश्चित करने के लिए स्पर्म और ओवा जो है कंबाइन हो, इसे सुनिश्चित होने के लिए युग्मक अधिक संख्या में रिलीज होते हैं और नज़दीक के क्षेत्र में ही विसर्जित किए जाते हैं। ठीक है, अगर इंटरनल फर्टिलाइजेशन है तो इंटरनल फर्टिलाइजेशन में तो शुक्राणु मैथुन अंग की सहायता से मादा की जनन वाहिका में छोड़ा जाता है, तो उसमें जो है, अ, ओवा और स्पर्म के अप्रोच में ज़्यादा दिक्कत नहीं आती है। अब हम लेते हैं लिमिटेशन, ये लिमिटेशंस किस चीज़ की हैं? Limited life span of gamete. Gametes का लाइफ स्पैन जो होता है ये लिमिटेड होता है, यानी ओनली फ्यू मिनट्स और फ्यू आवर्स, जैसे कुछ मिनटों का या कुछ घंटों का होता है, या, अ, युग्मक जो होते हैं कुछ मिनट या कुछ घंटों तक ही सर्वाइव कर सकते हैं, और ह्यूमन बीइंग के अंदर इनका लाइफ स्पैन होता है 24 आवर। तो इतनी समय में ही इन्हें एक दूसरे के पास अप्रोच होना होता है। अगर अप्रोच नहीं होंगे तो वो गैमेट जो है वो बेकार चले जाएँगे। दूसरा क्या है, limited energy of sperm. Sperm के अंदर जो मिडल वाला पार्ट होता है उस पार्ट में माइटोकॉन्ड्रिया होता है और वहाँ से उसको एनर्जी मिलती है, तो वो उतनी ही लिमिटेड एनर्जी है स्पर्म को मूवमेंट के लिए। तो अगर उससे बहुत दूर कहीं जाना होगा ओवा को सर्च करने के लिए तो उसकी एनर्जी उसके साथ नहीं दे पाएगी। तीसरा है स्पर्म मोटाइल होता है, ओवा इमोटाइल होता है, तो मूवमेंट केवल किसका होता है, स्पर्म का। तो स्पर्म ही मूव करके ओवा तक पहुँचना होता है। और fusion of gamete is just a coincidence, यानी ऐसा कोई रासायनिक पदार्थ नहीं है जो ओवा के द्वारा रिलीज हो और स्पर्म उसकी तरफ अट्रैक्ट हो। ठीक है, तो ये इनका जो फ्यूजन है गैमेट का, ये केवल क्या है, संयोग मात्र है, तो कोइंसिडेंस है। इसीलिए ज़रूरी है कि क्या होना चाहिए, गैमेट्स की संख्या ज़्यादा होनी चाहिए एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन के टाइम पर, गैमेट्स की संख्या ज़्यादा होनी चाहिए और ओवा और स्पर्म्स का जो, अ, जो, अ, रिलीज है वो लगभग एक ही समय पर पास में ही होना चाहिए।
Size of ova is large. Ova की साइज सामान्यतः जो है स्पर्म के कंपेयर में बहुत बड़ी होती है, तो इससे क्या एडवांटेज मिलता है, जितनी बड़ी साइज़ होगी उतना उसका क्षेत्रफल अधिक होगा और जितना ज़्यादा क्षेत्रफल होगा उतना ही स्पर्म्स को उनके साथ कांटेक्ट करने के लिए ज़्यादा एरिया मिलेगा। तो ये पॉइंट हो गया किसके अंदर, पहला पॉइंट कि किस तरह से approach, approach of sperm to ova, है ना। तो हमें इसमें क्या लिखना है, एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन में क्या स्ट्रैटेजी होती है इंटरनल फर्टिलाइजेशन में, और ये लिमिटेशंस क्या हैं। टाइम स्पैन लिमिटेड है, एनर्जी लिमिटेड है और केवल स्पर्म ही मूव कर सकता है, और इनका जो है, आ, फ्यूजन जो है वो भी कोइंसिडेंस है। तो ये एक लिमिटेशंस हैं। तो इन लिमिटेशंस को कैसे दूर किया जा सकता है, जो यहाँ पहला पॉइंट बताया, एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन में तो युग्मक अधिक संख्या में रिलीज होते हैं और नज़दीकी क्षेत्र में ही विसर्जित किए जाते हैं, और इंटरनल फर्टिलाइजेशन में डायरेक्ट मैथुन अंग की सहायता से शुक्राणु मादा की जनन वाहिनी में छोड़े जाते हैं। और कैसे दूर किया जा सकता है, ओवा की साइज़ बड़ी होती है जिससे वो अधिक क्षेत्रफल मिलता है स्पर्म को उसके साथ कांटेक्ट करने में। सेकेंड पॉइंट हम लेते हैं कैपेसिटेशन एंड कांटेक्ट। कैपेसिटेशन शब्द बना है कैपेसिटी से, कैपेसिटी मतलब होता है क्षमता। Species specific sperm can only fertilize species specific ova, यानी जाति विशिष्ट शुक्राणु जाति विशिष्ट अंडाणु को ही क्या कर सकता है, फर्टिलाइज या निषेचित कर सकता है। और इसी चीज को क्या कहते हैं, स्पर्म की कैपेसिटी या कैपेसिटेशन। एक जाति विशेष के शुक्राणु ही उस जाति के अंडाणुओं को निषेचित कर सकते हैं, इस क्रिया को निषेचन क्षमता कहते हैं। कभी-कभी केवल कैपेसिटेशन की डेफिनेशन पूछ ली जाती है। तो कैपेसिटेशन क्या है, एक जाति विशेष का शुक्राणु ही उस जाति के अंडाणुओं को निषेचन कर सकता है, ये क्या कहेंगे इसका, capacitation. Species specific sperm can only fertilize species specific ova, तो इसे क्या कहेंगे, कैपेसिटेशन कहते हैं। और ये जो कैपेसिटेशन है ये एक केमिकल प्रोसेस है। This is a chemical process and species specific chemicals are secreted by egg and sperm. ये एक रासायनिक प्रक्रिया है और ये जो रसायन है ये किसके द्वारा स्रावित किए जाते हैं, खुद अंडे और शुक्राणु के द्वारा इन केमिकल्स को रिलीज किया जाता है। यह एक रासायनिक प्रक्रिया है जो विशिष्ट र-, विशिष्ट रसायनों द्वारा संपादित होती है, जो अंडाणु व शुक्राणु द्वारा स्रावित की जाती है। लिली नामक वैज्ञानिक ने 1914 में बताया कि अंड की सतह के ऊपर कुछ बड़े आणविक रचना वाले रासायनिक पदार्थ पाए जाते हैं। Large sized chemicals are present over the egg surface, और इन्हें उन्होंने क्या नाम दिया, फर्टिलाइजिन।
फर्टिलाइजिन का केमिकल नेचर कैसा बताया? आइदर ग्लाइकोप्रोटीन और म्यूकोपॉलीसेकेराइड्स, आइदर ग्लाइकोप्रोटीन और म्यूकोपॉलीसेकेराइड्स, जिनका मॉलिक्यूलर वेट होता है लगभग तीन लाख के करीब। जबकि बैलेंस्की ने 1970 में बताया कि इसी तरह से शुक्राणु की सतह पर भी जो केमिकल होता है वो केमिकल कहलाता है एंटी फर्टिलाइजिन और उसका केमिकल नेचर होता है एसिड प्रोटीन और उसका मॉलिक्यूलर वेट होता है लगभग दस हज़ार। इस तरह से फर्टिलाइजिन और एंटी फर्टिलाइजिन आपस में क्या करते हैं, बॉन्ड फॉर्मेशन करते हैं। और फर्टिलाइजिन और एंटी फर्टिलाइजिन के बीच का जो संबंध है ये उसी तरह से होता है जैसे ताले और चाबी का संबंध होता है या एंटीजन और एंटीबॉडीज़ का संबंध होता है। तो पर्टिकुलर प्रकार का फर्टिलाइजिन के ऊपर कुछ रिसेप्टर्स होते हैं। रिसेप्टर्स यानी कुछ ऐसे पॉइंट्स होते हैं जो रिसीव करते हैं एंटी फर्टिलाइजिन को, ठीक है। तो ये क्या है, स्पीशीज स्पेसिफिसिटी पाई जाती है। क्या पाई जाती है इसमें? जाति विशिष्टता पाई जाती है। अब जैसे यहाँ बताया कि जो फर्टिलाइजिन है उसका केमिकल नेचर है ग्लाइकोप्रोटीन या म्यूकोपॉलीसेकेराइड। तो अब प्रोटीन क्या है? Polypeptide chain of amino acids. तो ये अमीनो एसिड किस क्रम में व्यवस्थित है, ये अलग-अलग होगा, जाति विशिष्ट है। इसी तरह से पॉलीसेकेराइड में जो मोनोसेकेराइड्स हैं, ग्लूकोज, फ्रक्टोज, गैलेक्टोज, और इनका किस तरह से अरेंजमेंट है ये अलग-अलग जातियों में अलग-अलग प्रकार का होगा। इसी चीज़ को यहाँ डायग्राम के रूप में हमें बताना है। यहाँ ये डायग्राम बताया है, बहुत सिंपल है बनाना। आप पहले इसमें क्या बना दें, ये एग सरफेस बताइए। तो इसमें पहले आप इस तरह का रेक्टेंगुलर बना लें या स्क्वायर भी बना सकते हैं, और इसको यहाँ से, यहाँ से, यहाँ से, यहाँ से इस तरह का ये बना लिया। तो ये जो पॉइंट बनाए हैं, ये जो पॉइंट बनाए हैं, ये यहाँ शो कर रहे हैं रिसेप्टर। क्या शो कर रहे हैं? रिसेप्टर पॉइंट्स। यानी ये वो पॉइंट हैं जहाँ पर ये अपनी जाति के स्पर्म्स को रिसीव करेंगे, ठीक है। और ये बीच बीच में क्या बना दिए हैं, स्पर्म्स। तो ये जो रिसेप्टर्स हैं ये अपनी जाति के स्पर्म को क्या करते हैं, रिसीव करते हैं, क्योंकि इनके ऊपर उस एंटीजन के अगेंस्ट क्या है, उस एंटीजन को अट्रैक्ट करने वाला क्या है, एंटी, एंटीजन एंटीबॉडी नहीं, क्या शब्द यूज करेंगे हम, fertilizin and anti fertilizin. Fertilizin किसके ऊपर है, ओवा की सरफेस के ऊपर, और एंटी फर्टिलाइजिन किसके ऊपर है, एक्रोसोम के ऊपर या स्पर्म के हेड के आगे के साइड में, ठीक है।
अब हम लेते हैं यहाँ पर मैमेल्स में जोना पेल्यूसिडा की कोशिकाएँ फर्टिलाइजिन का स्त्रवण करती हैं। मैमेल का जो अंडा होता है उसमें सब, उसमें प्लाज्मा मेम्ब्रेन के बाहर की साइड में, प्लाज्मा मेम्ब्रेन के बाहर की साइड में जो फर्स्ट, फर्स्ट या हम कहें प्राइमरी एग मेम्ब्रेन है, प्राइमरी एग मेम्ब्रेन है, उसको क्या नाम है, जोना पेल्यूसिडा। तो जोना पेल्यूसिडा इस फर्टिलाइजिन का सिक्रीशन करती है, ठीक है। अब हम लेते हैं नेक्स्ट स्टेप। नेक्स्ट स्टेप है एक्रोसोमल रिएक्शन एंड पेनिट्रेशन। यानी पहला पॉइंट क्या हो गया, अप्रोच हो गया स्पर्म का ओवा की तरफ, अप्रोच हो गया, पहुँच गया। सेकेंड स्टेप क्या है, पहुँचने के बाद में कैपेसिटेशन एंड कॉन्टैक्ट, यानी अगर अपनी ही जाति का स्पर्म है तो अपनी ही जाति के ओवा के साथ में वो उसके साथ फर्टिलाइज करने की क्षमता रखेगा, बॉन्ड बनाने की क्षमता रखेगा या कांटेक्ट में आने की क्षमता रखेगा। जब वो कांटेक्ट में आ जाता है उसके बाद थर्ड स्टेप होता है एक्रोसोमल रिएक्शन एंड पेनिट्रेशन। यानी अब स्पर्म के जो हेड वाला पार्ट है उस हेड वाले पार्ट में मेजर जो एरिया है वो न्यूक्लियस ने घेर रखा है। न्यूक्लियस के आगे की साइड में एक कैप लाइक स्ट्रक्चर होता है जिसमें क्या होता है, एक्रोसोम होता है। अब एक्रोसोम एक्टिवेट होता है, एक्रोसोम की प्रक्रिया शुरू होती है और वो पेनिट्रेट करेगा एग एनवेलप को, अंडे के एग एनवेलप को। तो यहाँ हम डायग्राम की सहायता से देखें, यहाँ पर ये जो डायग्राम बनाया है, यहाँ आप देखें ये जैसे स्पर्म है तो ये क्या हो गया, टेल वाला पार्ट और ये हेड वाला पार्ट, हेड वाले पार्ट में ये न्यूक्लियस हो गया और आगे की साइड में न्यूक्लियस के आगे क्या है, ये एक्रोसोम। तो यहाँ ये हेड वाला पार्ट इतना दिखाया है, तो यहाँ हेड वाले पार्ट में क्या दिखाना चाहा है इसमें, ये तो हो गया स्पर्म का न्यूक्लियस। तो न्यूक्लियस के बाहर क्या होगी, न्यूक्लियर मेम्ब्रेन होगी, है ना। न्यूक्लियस के बाहर क्या है, न्यूक्लियर मेम्ब्रेन है। और न्यूक्लियस के आगे की साइड में क्या है, ये एक्रोसोम वाला पार्ट है। तो एक्रोसोम, एक्रोसोम के बाहर क्या है, एक्रोसोमल मेम्ब्रेन। और पूरा जो स्पर्म है उसके बाहर क्या है, स्पर्म की प्लाज्मा मेम्ब्रेन, स्पर्म की प्लाज्मा मेम्ब्रेन। और ये कांटेक्ट में आ चुका है किसके, ओवा के, तो ये है एग का एनवेलप। अब इस एग एनवेलप में किस प्रकार का अंडा है, उसमें टर्शरी एनवेलप, टर्शरी मेम्ब्रेन है, उसके नीचे क्या है, सेकेंडरी मेम्ब्रेन होगी, उसके नीचे क्या होगी, प्राइमरी मेम्ब्रेन आएगी और फिर उसके बाद में आएगी प्लाज्मा मेम्ब्रेन ऑफ एग। तो ये एग एनवेलप का मतलब क्या है, जिनमें टर्शरी या सेकेंडरी या प्राइमरी उनमें से दो या तीनों उपस्थित हैं, तो वो एनवेलप है, ये एग एनवेलप, ठीक है। तो ये हो गया कांटेक्ट वाला पार्ट। जैसे ही कांटेक्ट में आता है, क्या बताया, एक्रोसोम एक्टिव होगा, एक्रोसोम रिएक्शन शुरू होगा। एक्रोसोम के अंदर कौन से एंजाइम है, लाइटिक एंजाइम। तो लाइटिक एंजाइम के कारण स्पर्म की जो प्लाज्मा मेम्ब्रेन है ये डिसॉल्व हो जाएगी और एक्रोसोमल मेम्ब्रेन जहाँ ये संपर्क वाला भाग है वहाँ डिसॉल्व हो जाएगी। तो सेकंड डायग्राम देखो, ये डिसॉल्व हो गई, मेम्ब्रेन हट गई, ये प्लाज्मा मेम्ब्रेन भी हट गई इसके।
और ये स्पर्म की प्लाज्मा मेम्ब्रेन हट गई टच वाले पॉइंट पर, संपर्क वाले पॉइंट पर, और एक्रोसोमल भी हट गई। तो यहाँ क्या हो गया, स्पेस क्रिएट हो गया। और यहाँ ऊपर की साइड में, यहाँ ऊपर की साइड में यहाँ पर एक फिलामेंट लाइक स्ट्रक्चर बनना शुरू होता है। फिलामेंट लाइक स्ट्रक्चर बनना शुरू होता है। इसी से आगे चलकर क्या बनेगी, एक्रोसोमल ट्यूब। और यहाँ ये पेनिट्रेट हो गया तो ये हटा दी लाइन हमने। अगर ये लाइन हट गई है तो अंदर क्या है, एक्रोसोमल ग्रेन्यूल है, तो एक्रोसोमल ग्रेन्यूल रिलीज होगा बाहर की तरफ। अब एक्रोसोमल ग्रेन्यूल जो है वो एग एनवेलप में अंदर एंटर कर रहा है, एग एनवेलप में, ठीक है। और यहाँ पर एक्रोसोमल ट्यूब्यूल का फॉर्मेशन शुरू हो गया। तो यहाँ हमने लिखा है plasma membrane and acrosomal membrane. ये प्लाज्मा मेम्ब्रेन और एक्रोसोमल मेम्ब्रेन जो है, जो एग एनवेलप के संपर्क में है, ये क्या हो जाती है, डिसॉल्व हो जाती है और एक्रोसोमल ट्यूब्यूल का फॉर्मेशन शुरू हो जाता है। एक्रोसोमल ग्रेन्यूल इससे बाहर रिलीज हो जाएगा और एक्रोसोमल ट्यूब्यूल का फॉर्मेशन शुरू होगा। फिर हमने डायग्राम बनाया, ये एक्रोसोमल ट्यूब जो है ये इनलार्ज होगी। ये एक्रोसोमल ट्यूब क्या होगी, इनलार्ज होगी। साइड में, साइड में ये जो पार्ट है इसका, ये पार्ट इसके साथ में जुड़ता जाएगा, ये इसके साथ जुड़ता जाएगा और ये इनलार्ज होती जाएगी। ये इनलार्ज हो रही है और इनलार्ज होकर के ये आउटर एग एनवलप, जैसे मैंने बताया, तीनों भी हो सकती हैं, दो भी हो सकती हैं, यानी टर्शरी, सेकेंडरी, प्राइमरी तीनों भी हो सकती हैं, या क्या हो सकती हैं, दो भी हो सकती हैं। जैसे मैमिल का जो एग होता है उसमें सेकेंडरी एग मेम्ब्रेन नहीं होती है, प्राइमरी एग मेम्ब्रेन है जोना पेल्यूसिडा और टर्शरी एग मेम्ब्रेन है कोरोना रेडिएटा, है ना। तो ये पेनिट्रेट कर रही है आउटर एग एनवेलप को पेनिट्रेट करके और कहाँ तक पहुँच गई, ये पूरा वाला भाग पेनिट्रेट करके पहुँच जाती है एग के प्लाज्मा मेम्ब्रेन पर। तो ये है इनर एग एनवेलप। क्या है ये, इनर एग एनवेलप, यानी कि प्लाज्मा मेम्ब्रेन या प्राइमरी वाला अगर हम मान लें वो, तो उसको पेनिट्रेट करके पहुँच जाती है, ये प्राइमरी वाला ही है इनर एग मेम्ब्रेन, उसको पहुँच कर, अ, पेनिट्रेट करके पहुँच जाती है एग की प्लाज्मा मेम्ब्रेन तक। तो ये प्लाज्मा मेम्ब्रेन को स्पर्श कर लेगी, ठीक है। इस तरह से जैसे ही ये प्लाज्मा मेम्ब्रेन को स्पर्श करेगी वैसे ही एग क्या हो जाएगा, एक्टिवेट हो जाएगा, सक्रिय हो जाएगा। और उसके अंदर जो हमने शुरू में बताया था दो स्टेप एक्टिवेशन वाला, है ना, फर्स्ट स्टेप एक्टिवेशन वाला, सेकंड स्टेप एम्फीमिक्सिस वाला, तो एक्टिवेशन वाला प्रोसेस शुरू हो जाएगा। तो हमें ये चार डायग्राम इस चीज़ को एक्रोसोमल रिएक्शन एंड पेनिट्रेशन को समझाने के लिए बनाने हैं। अब उसी चीज़ का यहाँ पर थ्योरी में लिखा हुआ है, शुक्राणु शीर्ष की प्लाज्मा मेम्ब्रेन और एक्रोसोमल मेम्ब्रेन टूटकर एक्रोसोमल फिलामेंट बनाता है। यानी वो जो शुक्राणु का हेड वाला पार्ट है जो संपर्क में आया हुआ है एग के, तो वहाँ का जो प्लाज्मा मेम्ब्रेन है शुक्राणु का और एक्रोसोमल मेम्ब्रेन है ये टूट जाते हैं और एक्रोसोमल फिलामेंट बनता है। Acrosomal filament can be formed Can be formed when sperm enters in egg water. अब आता है एग वाटर क्या है। एक बार आया हुआ है ये एक नंबर वाला प्रश्न कि एग वाटर क्या होता है। तो हमने जो एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन पढ़ा, एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन में जहाँ पर सी वाटर में एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन हो रहा है तो वहाँ पर अंडे और स्पर्म जो रिलीज़ होते हैं, तो अंडे जो रिलीज़ होते हैं उनमें एक विशेष प्रकार का केमिकल होता है। वो विशेष प्रकार का केमिकल अपनी ही जाति के जो दूसरी फीमेल हैं उनको स्टिमुलेट करता है अंडे देने के लिए उसी समय, और अपनी ही जाति के जो मेल हैं उनको स्टिमुलेट करता है स्पर्म रिलीज़ करने के लिए। तो वो अंडों के आसपास में जो पानी है वहाँ पर वो केमिकल रिलीज़ हुआ हुआ है, है ना, जो अंडों से सिक्रेट हो रहा है, तो वो वाला जो पानी है वो क्या कहलाता है, एग वाटर। यानी जहाँ पर आ, ये एग क्लाउड्स या स्पर्म क्लाउड्स बन रहे हैं तो वो क्या कहलाता है, एग वाटर। तो एक्रोसोमल फिलामेंट जो है ये तब भी बन सकता है जब स्पर्म एग वाटर में एंटर करता है, अर्थात अंडे के संपर्क में आने पर शुक्राणु क्रियाशील हो जाता है। यानी जैसे ही अंडे के संपर्क में आता है शुक्राणु, शुक्राणु क्रियाशील हो जाता है और उसमें एक्रोसोमल फिलामेंट फॉर्मेशन शुरू हो जाता है। एक्रोसोमल ट्यूब्यूल फिर वृद्धि करता है और इस संपर्क बिंदु पर टर्शरी, सेकेंडरी और प्राइमरी एग मेम्ब्रेन को पार करके, इन सबको पार करके अंडे की प्लाज्मा मेम्ब्रेन से संयुक्त हो जाता है। अब यहाँ कुछ एग्जाम्पल लेते हुए बताए हैं। In some polychaetes more than one acrosomal tubules are formed. कुछ पॉलीकीट्स जो जीव होते हैं उनके अंदर जो स्पर्म है जब वो संपर्क में आता है ओवा के तो वो एक से अधिक एक्रोसोमल ट्यूब्यूल भी बनाता है। और एक्रोसोम सिक्रीट क्या करता है, लाइटिक एंजाइम। सेकेंड एग्जाम्पल दिया है मैमेल्स के अंडों में। इन मैमेल्स, मैमेल्स में acrosomal tubule is not formed. यहाँ पर स्पर्म जो है ये एक्रोसोमल ट्यूब्यूल का निर्माण नहीं करता है। यहाँ क्या प्रोसेस है, एक्रोसोम एक एंजाइम सिक्रीट करता है जिसको कहते हैं हाई एल्यूरोनाइडेस एंजाइम। एक्रोसोम क्या सिक्रीट करता है, हाई एल्यूरोनाइडेस एंजाइम। और ये एंजाइम डिसॉल्व करता है हाई एल्यूरोनिक एसिड जो कि किसके ऊपर प्रेजेंट है, corona radiata of egg. Mammal का जो अंडा है उसमें क्या बताया था, जैसे ये एग वाला पार्ट हो गया, इस, ये इसकी प्लाज्मा मेम्ब्रेन है अपनी, इसके बाहर क्या है, प्राइमरी जो लेयर है उसको क्या कहते हैं, जोना पेल्यूसिडा, और उसके बाहर जो मोटी लेयर है उसको कहते हैं कोरोना रेडिएटा, जो टर्शरी है, सेकेंडरी इसमें नहीं होती है।
तो मैमेल का जो अंडा है उसमें जो टर्शरी जो एग मेम्ब्रेन है कोरोना रेडिएटा, ये कोरोना रेडिएटा के ऊपर हाई एल्यूरोनिक एसिड प्रेजेंट होता है, ठीक है। तो अब इस एसिड को डिसॉल्व करते हुए स्पर्म को अंदर एंटर होना है, तो इसीलिए इसका जो स्पर्म होता है उसका जो एक्रोसोम होता है वो कौन सा एंजाइम सिक्रीट करता है, हाई एल्यूरोनाइडेस एंजाइम सिक्रीट करता है, जो कोरोना रेडिया पर उपस्थित, कोरोना रेडिएटा पर उपस्थित हाई एल्यूरोनिक एसिड को डिसॉल्व करते हुए आगे बढ़ता है। इसी तरह से मॉलस्का, इकाइनोडर्मेटा, इंसेक्ट और पीशस के जो अंडे होते हैं उनके जो बाहर सतह है उस पर जो प्राइमरी मेम्ब्रेन है, प्राइमरी एग मेम्ब्रेन है वो हार्ड होती है और वो प्राइमरी एग मेम्ब्रेन क्या कहलाती है, कोरियोन। क्या कहलाती है, कोरियोन, और वो हार्ड होती है। अब हार्ड होने के कारण स्पर्म आसानी से इसमें प्रवेश नहीं कर सकता, तो वहाँ पर प्रवेश करने के लिए क्या है, वहाँ पर छोटे-छोटे छिद्र पाए जाते हैं, एक या अधिक छोटे-छोटे छिद्र पाए जाते हैं जिनको कहते हैं माइक्रोपाइल। तो ये माइक्रोपाइल क्या करता है, स्पर्म को अंदर प्रवेश होने के लिए रास्ता प्रोवाइड करता है। जैसे जो है, जैसे इंसेक्ट का जो हम अंडा बनाते हैं तो वो क्या होता है, उसके अंदर सेंट्रोलिशिथियल, ये पूरा अंदर सेंटर वाले भाग में क्या है, योक है, और ये बाहर जो इसकी मेम्ब्रेन है ये हार्ड है। तो यहाँ पर क्या है, प्राइमरी एग मेम्ब्रेन है, ये कोरियोन कहलाएगी क्योंकि ये हार्ड है, और यहाँ पर इस तरह से एक छिद्र पाया जाता है, एक छिद्र इंसेक्ट में। तो ये क्या है, माइक्रोपाइल है। ये वो जगह है जहाँ से स्पर्म यहाँ अंडे के अंदर प्रवेश करेगा। तो ये एक फिजिकल प्रोसेस हुआ जिसके द्वारा वो प्रवेश करते हुए प्लाज्मा मेम्ब्रेन, ओवा के प्लाज्मा मेम्ब्रेन तक पहुँचता है। अब इसका नेक्स्ट स्टेप आता है, सेकंड लास्ट स्टेप है ये एक्टिवेशन ऑफ एग, यानी जैसे ही, जैसे ही जो पेनिट्रेशन हो गया स्पर्म का और वो पहुँच गया एग की प्लाज्मा मेम्ब्रेन तक, वो जैसे ही प्लाज्मा मेम्ब्रेन को स्पर्श करता है, एग की प्लाज्मा मेम्ब्रेन को स्पर्श करता है, तो एग क्या होगा, एक्टिवेट होगा। जैसे यहाँ ये जो फर्स्ट डायग्राम दे रखा है, ये एक physio, morphological and physiological changes आते हैं। अंडे में क्या है, मॉर्फोलॉजिकल एंड फिजियोलॉजिकल चेंजेस आते हैं, ठीक है। तो ये क्या डायग्राम दिखा रखा है, ये बता रखी है एग यहाँ से यहाँ तक ये है एग एनवेलप। अब एग एनवेलप में डिपेंड करता है एग पर कि उस पर टर्शरी या सेकेंडरी या प्राइमरी या इनमें से दो क्या है मेम्ब्रेन उपस्थित है, ठीक है। तो ये इतना जो पार्ट है ये बता रखा है एग एनवेलप का। ये बताया है जैसे ही स्पर्म उसको संपर्क किया, पहले संपर्क करने के कांटेक्ट हुआ, capacitation and contact, capacitation and contact के बाद में क्या हुआ है, एक्रोसोमल का एक्टिवेशन हुआ। एक्रोसोमल का एक्टिवेशन होने के बाद में ये पेनिट्रेशन वाला प्रोसेस शुरू हुआ। ये एक्रोसोम जो है फिलामेंट बन गए हैं, ट्यूब बन गई है, ये प्रोसेस हुआ। और उसके बाद में यहाँ पर ये हम लेते हैं एक्रोसोम फिलामेंट्स का अंडे के संपर्क में आने पर, जैसे ही एक्रोसोमल फिलामेंट अंडे के संपर्क में आते हैं, अंडे में कई आकारकीय और कार्यकीय परिवर्तन आते हैं, यानी उसकी आकार में भी परिवर्तन आएगा और उसकी कार्यकी में भी, फिजियोलॉजी में और स्ट्रक्चर में दोनों में परिवर्तन आएगा। जब वो कहाँ तक पहुँचेगी, उस एनवलप को क्रॉस कर लेगी और एग की प्लाज्मा मेम्ब्रेन को संपर्क कर लेगी। एग की प्लाज्मा मेम्ब्रेन यानी टर्शरी, सेकेंडरी, प्राइमरी को पार करने के बाद में एग की प्लाज्मा मेम्ब्रेन को संपर्क करता है जब, तब जो है उसमें परिवर्तन आता है। अब यहाँ ये दिखा रखा है कि ये अंदर, ये एनवलप है, इसको अंदर एंटर करके एग की जो प्लाज्मा मेम्ब्रेन है इससे अंदर ये प्रवेश कर गया और एग की प्लाज्मा मेम्ब्रेन को प्रवेश कर गया, यानी अंदर ये क्या है, एग का साइटोप्लाज्म, तो यहाँ पर ये प्रवेश कर गया है एक्रोसोमल ट्यूब्यूल्स, ठीक है। तो इसके बाद में क्या होगा, जब ये प्रवेश करता है तो अंडे में क्या-क्या चेंजेस आएंगे, तो यहाँ दे रखा है अंड तथा शुक्राणु की प्लाज्मा, अंड तथा शुक्राणु की प्लाज्मा मेम्ब्रेन के संपर्क स्थल पर एग का साइटोप्लाज्म गोलाकार उभार के रूप में फर्टिलाइजेशन कोन बनाता है। यानी जहाँ पर ये संपर्क हुआ है वहाँ पर एग का जो साइटोप्लाज्म है, ये साइटोप्लाज्म इसको बाहर की तरफ ऐसे कवर कर लेगा, बाहर की तरफ ऐसे, और ये एक तरह से कोन लाइक स्ट्रक्चर बन गया, कोन लाइक स्ट्रक्चर बन गया। इस कोन को क्या कहेंगे, फर्टिलाइजेशन कोन। क्या कहेंगे इसको, फर्टिलाइजेशन कोन। ये कोन इस तरह से स्पर्म को घेरते हुए आगे बढ़ेगा और आगे बढ़ते हुए इसको अपने अंदर कौन से वाले पार्ट को लेता है, न्यूक्लियस और मिडल वाले पार्ट को अपने अंदर इनगल्फ कर लेता है, ठीक है। अपने अंदर क्या कर लिया इसने, जैसे फैगोसाइटोसिस होता है ना, फैगोसाइटोसिस होता है अंतःग्रहण करना, तो उस तरह से जो है अंडे और शुक्राणु के प्लाज्मा मेम्ब्रेन का जो संपर्क स्थल है वहाँ पर एग का जो साइटोप्लाज्म है वो बाहर की तरफ उभार करता है, फर्टिलाइजेशन कोन बनाता है और फर्टिलाइजेशन कोन जो है वो इनगल्फ कर लेती है किसको, स्पर्म के न्यूक्लियस को और मिडल वाले पार्ट को, ठीक है। कॉर्डेट्स के अंदर फर्टिलाइजेशन कोन का भी निर्माण नहीं होता है। जैसे उसके अंदर क्या नहीं हुआ था, एक्रोसोमल ट्यूब्यूल का फॉर्मेशन नहीं हुआ था, उस तरह से कॉर्डेट्स के अंदर फर्टिलाइजेशन कोन का निर्माण नहीं होता है। तो उनके अंदर क्या चेंज होता है, एग और सम, एग और स्पर्म के संपर्क स्थल पर जो शुरू में बताया था स्टार्टिंग में, एग के कॉर्टिकल रीजन पर अनेक परिवर्तन आते हैं। ये अंडा है जैसे, तो कॉर्टेक्स वाला जो भाग है इसमें परिवर्तन आते हैं। कॉर्टेक्स में जो कॉर्टिकल ग्रेन्यूल्स हैं वो टूटकर घुलनशील अवस्था में प्लाज्मा मेम्ब्रेन के बाहर आते हैं और वो वाइटलिन मेम्ब्रेन को बाहर की तरफ हटाकर इसके भीतर की तरफ चारों ओर एक परत बनाते हैं जिसको कहते हैं फर्टिलाइजेशन मेम्ब्रेन। यहाँ इस डायग्राम की सहायता से हम समझते हैं ये अंदर क्या है, ये अंदर वाला पार्ट क्या है, ये है एग, ठीक है। तो एग है, इसका ये अपना प्रोन्यूक्लियाई है। अब मेल प्रोन्यूक्लियाई इसमें अंदर एंटर हो चुका है। जैसे ये एंटर होगा तो ये कॉर्टिकल ग्रेन्यूल्स हैं किनारे पर, तो ये कॉर्टिकल ग्रेन्यूल्स क्या करेंगे, कॉर्टिकल ग्रेन्यूल्स जो हैं ये घुलनशील अवस्था में बाहर आ जाएंगे। बाहर मतलब इस प्लाज्मा मेम्ब्रेन को क्रॉस करके बाहर की तरफ आ गए, बाहर की तरफ, और बाहर की तरफ आकर के वाइटलिन मेम्ब्रेन जो प्राइमरी मेम्ब्रेन है, एग मेम्ब्रेन है वो, और प्लाज्मा मेम्ब्रेन के बीच में एक पूरी लेयर बना लेते हैं। वापस सुन लें, इसमें प्लाज्मा मेम्ब्रेन और वाइटलिन मेम्ब्रेन के बीच में जो कॉर्टिकल ग्रेन्यूल्स हैं वो रिलीज़ होकर के घुलनशील अवस्था में आकर के प्लाज्मा मेम्ब्रेन और वाइटलिन मेम्ब्रेन के बीच में, प्लाज्मा मेम्ब्रेन और वाइटलिन मेम्ब्रेन के बीच में, वाइटलिन मेम्ब्रेन के बीच में एक लेयर बनाते हैं जिसको कहते हैं फर्टिलाइजेशन मेम्ब्रेन। फर्टिलाइजेशन मेम्ब्रेन का क्या काम है, ये अब दूसरे स्पर्म्स को इसके अंदर एंटर नहीं होने देगी, यानी it prevents, it prevents polyspermy, यानी और स्पर्म अब इसमें अंदर एंटर नहीं होंगे। तो पहला पॉइंट, पहला पॉइंट जो चेंज आया, कॉर्टिकल ग्रेन्यूल्स जो हैं वो टूट गए और उसके जो कणिकामय संरचना थी वो घुलनशील अवस्था में प्लाज्मा मेम्ब्रेन से बाहर की तरफ आ गई और वाइटलिन मेम्ब्रेन और प्लाज्मा मेम्ब्रेन के बीच में फर्टिलाइजेशन मेम्ब्रेन का निर्माण किया। तो कॉर्टिकल ग्रेन्यूल से फर्टिलाइजेशन मेम्ब्रेन is formed. दूसरा क्या है इसके अंदर, साइटोप्लाज्म में क्या परिवर्तन आता है। जो एग का साइटोप्लाज्म है, एग का जो साइटोप्लाज्म है ये भी उस स्थल से रिलीज होकर बाहर की तरफ आने लगता है और बाहर की तरफ यानी ये भी वाइटलिन मेम्ब्रेन और प्लाज्मा मेम्ब्रेन के बीच में यहाँ पर अपने आप को अरेंज कर लेता है। और ये क्या कहलाता है, साइटोप्लाज्म जो है ये बाहर आया और बाहर आकर के वाइटलिन मेम्ब्रेन और प्लाज्मा मेम्ब्रेन के बीच में अपने आप को अरेंज कर लेता है और इसको कहते हैं पेरी वाइटलिन फ्लूइड। और ये जो स्पेस है जिसमें ये भरा है इसको कहेंगे पेरी वाइटलिन स्पेस। इसके परिणाम स्वरूप, इसके परिणाम स्वरूप अब प्लाज्मा मेम्ब्रेन जो है एग की, जो डायरेक्ट कांटेक्ट में थी वाइटलिन मेम्ब्रेन के, तो प्लाज्मा मेम्ब्रेन और वाइटलिन मेम्ब्रेन के बीच में क्या बन गया है, फ्लूइड आ गया है। तो जिसके परिणाम स्वरूप डायरेक्ट जो संपर्क था वो टूट गया और वो संपर्क टूटने के कारण अब ये एग जो है ये वाइटलिन मेम्ब्रेन से स्वतंत्र हो गया और आराम से अंदर मूव कर सकता है। तो पहले हमने बताया कॉर्टिकल ग्रेन्यूल्स से बना फर्टिलाइजेशन मेम्ब्रेन। सेकंड हमने बताया साइटोप्लाज्म जो है एग का वो भी कुछ मात्रा में रिलीज होकर बाहर पेरीवाइटलिन फ्लूइड बना लेता है, जिसके कारण से एग कैन मूव फ्रीली, जिसके कारण अंडा जो है अब अंदर फ्रीली मूव कर सकता है, क्योंकि उसके प्लाज्मा मेम्ब्रेन और वाइटलिन मेम्ब्रेन के बीच में जो टाइट, अ, जो, अ, कॉम्बिनेशन था उनके बीच में फ्लूइड आ गया है।
इसी के साथ में ही <coughs> सेकेंड मैचुरेशन डिवीजन कंप्लीट्स। <coughs> ओवा जब रिलीज होता है तो उस समय कौन सी अवस्था में होता है? सेकेंडरी oocyte की अवस्था में। और फर्टिलाइजेशन होने के बाद में, फर्टिलाइजेशन यानी स्पर्म अंदर एंटर कर चुका है, उसके बाद में ही ओवा स्टिमुलेट होता है, सेकेंड मैचुरेशन डिवीजन को कंप्लीट करता है। तो उसके कारण ही सेकेंड मैचुरेशन डिवीजन कंप्लीट होती है और सेकेंडरी oocyte से ओवा <coughs> और सेकेंड पोलर बॉडी का निर्माण होता है। लास्ट फेज है fusion of male and female pronuclei to form diploid nucleus, यानी नर व मादा युग्मक जो हैं उनके जो प्रोन्यूक्लियाई हैं वो आपस में फ्यूज करके डिप्लॉयड न्यूक्लियस बनाते हैं, जो जाइगोट का न्यूक्लियस होगा। <coughs> यहाँ पर भी जो चेंजेस हैं वो हम डिस्क्राइब कर लें। स्पर्म का हेड और मिडल पीस अंदर आता है। स्पर्म का हेड और मिडल पार्ट एग में प्रवेश करता है। प्रवेश के समय न्यूक्लियस आगे की तरफ होता है और न्यूक्लियस के पीछे पीछे क्या है, माइटोकॉन्ड्रिया है और सेंट्रियोल है। ठीक है, क्योंकि माइटोकॉन्ड्रिया मिडल वाले पीस में है और सेंट्रियोल कहाँ है, जैसे ये न्यूक्लियस वाला पार्ट होता है यहाँ प्रॉक्सिमल सेंट्रियोल होता है, इसके बाद में डिस्टल सेंट्रियोल होता है, है ना। तो डिस्टल सेंट्रियोल से तो क्या बनता है, एक्साइल फिलामेंट बना, तो ये प्रॉक्सिमल सेंट्रियोल बाकी है ना, और माइटोकॉन्ड्रिया। तो आगे आगे तो क्या होता है, न्यूक्लियस होता है, उसके पीछे माइटोकॉन्ड्रिया होता है और साथ में सेंट्रियोल होता है। जैसे ही स्पर्म का हेड पार्ट अंदर प्रवेश कर जाता है, हेड पार्ट अंदर प्रवेश कर जाता है और फर्टिलाइजेशन कोन को के आगे चला जाता है, जो फर्टिलाइजेशन कोन बनी है ना, और ये हेड पार्ट अंदर घुसते हुए इसमें यानी इनगल्फ हो गया ये पूरा, है ना। वैसे ही यहाँ पर 180 डिग्री का कोण से घुमाव होता है। 180 डिग्री के कोण से घुमाव होना मतलब अब जहाँ पहले ये था ओवा, यहाँ न्यूक्लियस आ रहा है, इसके पीछे पीछे सेंट्रियोल, इसके पीछे पीछे माइटोकॉन्ड्रिया। अब एकदम 180 डिग्री का एंगल पर घुमाव, यानी कि क्या हो जाएगा, माइटोकॉन्ड्रिया आगे हो जाएगा, सेंट्रियो सेंट्रियोल, फिर माइटोकॉन्ड्रिया और फिर न्यूक्लियस, न्यूक्लियस पीछे की साइड में रह जाएगा। जैसे ही स्पर्म का हेड पार्ट फर्टिलाइजेशन कोन से आगे गमन करता है, फर्टिलाइजेशन कोन से आगे जाता है, यह 180 डिग्री के कोण पर घूम जाता है। अब माइटोकॉन्ड्रिया और सेंट्रियोल तो आगे हो गए और स्पर्म का न्यूक्लियस जो है वो पीछे रह जाता है और वो फूल जाता है और फूल करके इंटरफेस अवस्था में आ जाता है। और इस इंटरफेस अवस्था में आने के बाद अब इसको कहते हैं मेल प्रो न्यूक्लियाई। क्या कहते हैं इसको? Male pro nuclei. Male pro nuclei अब वहाँ से कौन से स्थान तक जाएगा?
जहाँ पर उसको फ्यूजन करना है फीमेल प्रोन्यूक्लियाई से, तो वो जो रास्ता पार करता है उसको कहते हैं पेनिट्रेटिंग पाथ। क्या कहते हैं उसको? पेनिट्रेटिंग पाथ पर बढ़ता है मेल प्रोन्यूक्लियाई संलग्न स्थल की तरफ से, यानी जहाँ पर संलग्न हुआ था वहाँ तो वो एंटर हुआ है, तो वहाँ से आगे की तरफ पेनिट्रेटिंग पाथ पर आगे बढ़ता है। ये तो हो गया। <clears throat> इसमें परिवर्तन जब स्पर्म से एग और मिडल पार्ट अंदर प्रवेश कर रहा है उसका। अब लेते हैं हम शुक्राणु के केंद्रक की तरफ अंडाणु के केंद्रक में भी परिवर्तन आता है। जिस तरह से शुक्राणु के न्यूक्लियस में चेंज आया है उस तरह से अंडे के न्यूक्लियस में भी चेंज आएगा। और उसमें क्या चेंज आएगा जो हमने पहले बताया था, after completion of second maturation division. Second maturation division complete हुआ है ना, सेकेंड मैच्योरेशन डिवीजन तभी होगा जब फर्टिलाइजेशन यानी कांटेक्ट वाला स्पर्म इसके साथ में एग के साथ में कांटेक्ट करेगा और वो स्टिमुलेट होगा और सेकेंड मैच्योरेशन डिवीजन कंप्लीट होगा। उसके बाद में एग का जो न्यूक्लियस है वो भी सतह की तरफ आ जाता है और सतह की तरफ आकर के उसमें अनेक वेजाइकल्स बन जाते हैं उससे, यानी वो टूट जाएगा और छोटे-छोटे वेजाइकल्स बन जाएंगे। ये जो वेजाइकल्स है ये कहलाएंगे कैरियोमियर्स। क्या कहलाएंगे? कैरियोमियर्स, क्योंकि न्यूक्लियस में क्या है, न्यूक्लियस में क्रोमोसोम्स हैं और अब ये टूट करके छोटे-छोटे उसमें बंट गया, इसको कहेंगे कैरियोमियर्स। अब ये कैरियोमियर्स वापस से जुड़ करके एक संरचना बना लेते हैं, उस संरचना को कहेंगे फीमेल प्रोन्यूक्लियाई। क्या कहेंगे उसको? Female pronuclei. ये, ये प्रोन्यूक्लियाई जो है फीमेल प्रोन्यूक्लियाई फूल करके आयतन में बड़ा हो जाता है, फूल करके आयतन में बड़ा हो जाता है और संलग्न स्थल की तरफ गमन करता है, यानी जहाँ पर, जहाँ से स्पर्म अंदर एंटर आया था उसकी तरफ गमन करता है। ठीक है, इस तरह से मेल प्रोन्यूक्लियाई भी अब जहाँ से एंटर हुआ था वहाँ से आगे की तरफ फ्यूजन वाले जगह पर गमन करेगा और उसी तरह से जो फीमेल प्रोन्यूक्लियाई है वो मेल प्रोन्यूक्लियाई की तरफ गमन करेगा। दोनों के संलग्न स्थल पर पहुंचने के बाद में इनमें जो है जाइगोट न्यूक्लियस का निर्माण होता है। मेल प्रोन्यूक्लियाई हैप्लॉइड है, फीमेल प्रोन्यूक्लियाई हैप्लॉइड है, दोनों के फ्यूजन से क्या बनेगा? डिप्लॉइड न्यूक्लियस बनेगा और अब ये कहलाएगा जाइगोट। और इस पूरे प्रोसेस को क्या कहेंगे? एम्फीमिक्सिस। क्या कहेंगे इसको? एम्फीमिक्सिस। तो इस तरह से हमें छोटे-छोटे पार्ट में भी ये क्वेश्चन आ सकता है। मैकेनिज्म में से कोई भी एक पार्ट दे सकते हैं या एक बड़ा जो क्वेश्चन है तो उसमें तो हमें पूरा मैकेनिज्म का प्रश्न आएगा। अदरवाइज कैपेसिटेशन पूछा जा सकता है, एक्रोसोमल रिएक्शन पूछा जा सकता है, एक्टिवेशन ऑफ ओवा पूछा जा सकता है और एम्फीमिक्सिस पूछा जा सकता है। कई चीज़ें इसमें से छोटी-छोटी पूछी जा सकती हैं। ये डायग्राम के समेत आपको मैंने बताई।
अब इसका <clears throat> लास्ट टॉपिक, वैसे टॉपिक तो कंप्लीट हो गया, पर लास्ट टॉपिक आता है सिग्निफिकेंस ऑफ फर्टिलाइजेशन। फर्टिलाइजेशन का महत्व, निषेचन का महत्व, जो बहुत इंपॉर्टेंट है ये, क्योंकि बच्चे क्या करते हैं, इसको बहुत इजी मान करके जो पाँच छः पॉइंट लिखने होते हैं वो भी सही तरह से नहीं लिख पाते हैं। तो हमें इसमें पॉइंट बाय पॉइंट देखें, सिग्निफिकेंस ऑफ फर्टिलाइजेशन में हमें क्या लिखना है। In some animals contact of sperm to ova stimulates it for second maturation division. कुछ एनिमल्स के अंदर स्पर्म का कांटेक्ट करना ओवा के साथ में, उसके बाद ही ओवा में सेकेंड मैचुरेशन डिवीजन होगा। यानी अगर कांटेक्ट नहीं हुआ स्पर्म का ओवा से तो सेकेंड मैचुरेशन डिवीजन भी नहीं होगा और सेकेंडरी oocyte के फॉर्म में ही वो रहेगा। और उसी फॉर्म में अगर हम आ, जो है आ, ये पढ़ते हैं ह्यूमन बींग्स का या इनका पढ़ते हैं तो उसमें जो है वो सेकेंडरी oocyte फॉर्म में ही मेंस्ट्रुएशन साइकिल के द्वारा बाहर रिलीज कर दिया जाता है। तो पहला पॉइंट क्या है मेन इसमें, in some animals contact of sperm to ova stimulates it for second maturation division. यानी कांटेक्ट होगा स्पर्म का तो ही सेकेंड मैचुरेशन डिवीजन जो है वो कंप्लीट होगी और ओवा का फॉर्मेशन होगा। सेकेंड पॉइंट है रीगेन ऑफ डिप्लॉइड स्टेज, यानी निषेचन के परिणाम स्वरूप पुनः प्राप्ति होती है द्विगुणन अवस्था की, टू एन अवस्था की, जो जरूरी है किसी भी जाति को उस अवस्था में बनाए रखने के लिए। तो इसे बहुत शॉर्ट फॉर्म में दिया है मैंने, रीगेन ऑफ डिप्लॉइड स्टेज। ये मेल गैमेट है, फीमेल गैमेट है, हैप्लॉइड अवस्था में है। फ्यूजन के परिणाम स्वरूप, फर्टिलाइजेशन के परिणाम स्वरूप बना जाइगोट जो हो गया टू एन, यानी डिप्लॉइड स्टेज वापस रीगेन हो जाती है फर्टिलाइजेशन के परिणाम स्वरूप, और जिससे जो है उस जाति, वो जाति जो है अपनी स्पीशीज बनी रहती है। ठीक है, थर्ड स्टेप क्या है, recombination of paternal and maternal chromosome, यानी मातृक और पैतृक गुणसूत्रों का रिकॉम्बिनेशन हुआ है, दोबारा से इनका पुनः जो है कॉम्बिनेशन हुआ है, जिसके कारण जेनेटिक वेरिएशंस आती हैं, जिसके कारण आनुवांशिक विभिन्नताएं आती हैं जो है ऑफस्प्रिंग में। तो ये बहुत एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है, जेनेटिक वेरिएशन क्यों आ रहा है, because of the recombination of paternal and maternal combi chromosomes. ठीक है, तो ऑफस्प्रिंग्स में आनुवांशिक विभिन्नताएं आएंगी और विभिन्नता आएंगी तो उद्विकास के लिए कच्चा माल यहीं से तैयार होता है। फिर हम लेते हैं sex chromosome of sex chromosome of sperm. Sperm में जो सेक्स क्रोमोसोम है वो निर्धारित करते हैं कि उस इंडिविजुअल का सेक्स क्या होगा, मेल होगा या फीमेल होगा। जैसे अगर हम इसमें ह्यूमन बीइंग में माने तो ह्यूमन बीइंग के अंदर सेक्स क्रोमोसोम फीमेल में कौन सा होता है, एक्स एक्स, और मेल में कौन सा होता है, एक्स वाई। तो अंडाणु तो एक ही प्रकार का बनेगा जिसमें एक्स क्रोमोसोम होगा, जबकि स्पर्म दो प्रकार के बनेंगे, एक जिसमें एक्स होगा, दूसरा जिसमें वाई होगा। तो अब कौन से वाले स्पर्म ने इस ओवा को फ्यूज़ किया है वो ही निर्धारित करेगा मेल और फीमेल यानी जेंडर का निर्धारण। अगर एक्स वाला एक्स वाला स्पर्म ओवा को फर्टिलाइज करता है तो एक्स एक्स का कॉम्बिनेशन हो गया, यानी कि फीमेल। और अगर वाई वाला स्पर्म एक्स को ओवा के साथ में फ्यूजन करता है तो कॉम्बिनेशन क्या हो गया, एक्स वाई, यानी कि परिणाम क्या होगा, मेल। यानी सेक्स डिटर्मिनेशन किस पर डिपेंड करता है, स्पर्म के अंदर उपस्थित सेक्स क्रोमोसोम पर निर्भर करता है। नेक्स्ट आता है sperm provide centriole to egg. शुक्राणु जो है वो अंडाणु को सेंट्रियोल तारक काय प्रदान करता है, जो अब उसको आगे क्लीवेज के लिए, क्लीवेज के लिए या सेल आगे की सेल डिवीजन क्लीवेज के लिए महत्वपूर्ण है। फिर है fertilization speeds metabolic activity of the egg, यानी निषेचन के परिणाम स्वरूप ही अंडे के अंदर उपापचय दर बढ़ता है। और उसके साथ ही जो शुरू में बताया प्रोसेस ऑफ क्लीवेज स्टिमुलेट होता है। ठीक है, लास्ट क्या है, first plane of cleavage is decided by the sperm entry site, यानी स्पर्म कौन से स्थान से प्रवेश कर रहा है उस एग में, वो स्थान जो है वो निर्धारित करता है कि उस अंडे का प्लान ऑफ क्लीवेज क्या होगा, यानी वो इक्वेटोरियल होगा या मेरिडायनल होगा या वर्टिकल होगा या हॉरिजॉन्टल होगा, किस प्रकार का होगा, ये किस पर डिपेंड करता है, स्पर्म जिस स्थान से एंटर कर रहा है उसके आधार पर सेंट्रल, उसके आधार पर क्लीवेज फरो कहाँ से बनेगी, इसका निर्धारण जो है ये पॉइंट करता है। तो इस तरह से ये कंप्लीट होता है significance of fertilization and mechanism of fertilization detail में है। ये मैंने बीच-बीच में इसमें पॉज भी दिया था आपको, तो आप उसमें जहाँ चाहो उससे रोक करके और पॉइंट्स आप इसके जो है नोट कर सकते हो। ये इसका डिटेल कंप्लीट होता है topic. That's all about the topic. उम्मीद करती हूँ आप लोगों को समझ में आया होगा। Thank you.